लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें अल्टरा चनल्स करें प्रेस व्राइब सूरज मुझे बहुत डर लग रहा है क्यों हम अपना इराज कब तक छुपाई रखेंगे मैं भी यही सोच रहा हूं वालती लेकिन शादी की बात करें तो कैसे हम दोनों के डैड़ी एक दुसरे के दुश्मन है मुझे विश्वास है मेरे पिता जी मेरी बात को ना नहीं करेंगे लेकिन मेरे डैड़ी को कौन समझाएगा ठीक है अगर वो शादी के लिए हा नहीं करेंगे तो हम उनकी मरजी के पिता जी के? मुझे आप से कुछ कहना है मैं जानता हूं तुम क्या कहना चाहते हो तुम दोनों शादी करना चाहते हो, यहीं न? जी एक पेती बाप से यह बात करे, इतनी हिम्मत होगी तुम्हारी हम दोनों एक दुसरे के बिना जिन्दा नहीं रह सकते हैं ओ, तो बात यहां तक पहुच चुकी है तुम्हें मालूम है, पंदरा सालों से हमारी उन लोगों से दुश्मनी है हमारी शादी, आपकी बरसों की दुश्मनी को फिर से दुस्ती में बदल देगी आपको अपनी दुश्मनी प्यारी है या अपनी उलाद की खुशी एक बाप को तो उलाद की खुशी चाहिए तैट हाँ थैंक्यू दाश, थैंक्यू सेरी मच्छ पिताजी थैंक्यू हलो हलो, मैं माल्ती बोल गए है सूरज सहाब घर पर है जी वह आप से मिलने अभी अभी रवाना हुए है आच्छा आच्छा झालो या या कर दो खूएitel कि शोड़ा दोगा कैंए जो करेंगे ह।। फज dicksनेोेहाँ उनम कि ऑनलोगा है कि अनर प्राफिछे जड़ में खा डब्लाम हुआ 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 है भगवान की लिला भी नियारी है जिसकी जरुरतियों से बुला लिया और जिसके वारे में सोचा भी नहीं तो सब भेज रहा है क्या बात हुआ है बात अच्छी नहीं है तुम्हारी बेटी मा बनने वाली है मा आच रंदास डॉक्टर मेरी इसतखाग में जाएके लोग कहेंगे बिन बहीं लड़की को कुछ करो डॉक्टर फ्रीज कुछ करो तुम्हार मतलब है गर्वपात हाँ उसके लिए देर हो चुकी चरंदा ओ डॉक्टर इसमेरी बेटी की सिंदकी का सवाल है तुम्हारी बेटी की जिंदकी की फिक्र मुझे भी है अगर इस कामे कोई घलती हो गई तो तुम्हारी बेटी की जान भी जा सकती है नहीं, अब रहने दो मैं अपनी बेटी को लेकर कहीं दूर निकल जाओं का जहां हमें कोई जनने वाला ना हो लड़का हुआ है मालती की तविद कैसी है अभी तक होश नहीं आया वो बच्चा फोरण लाकर मुझे देदो क्या? हाँ जल्दी जाओ हाँ ते क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ स्प्राइब कर दो है कर झाल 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 प्राट, पर्देशन निए, जाए पार, आए! मीरा बच्चा, बच्चा कहा ए? बटी कहा ही? बटी, उसा बखम बखनें ते चिन लिए पिताजी! आईडी! आयो मालिक! अरे, कहा छुपा रखा तुमने? आप आयो मालिक मेरे साथ! आली! आण लिजे मालिक! क्या हुआ। लला ये! मुझे दिजे! जलदी पकड़ो. चलो! ए इसको कहा ले जा रहा है? घर मालिक. किसी का पाप क्यों अपने साइर लेता है? मालिक? पाफोका उसके लिए जिसने किया है, मैं तो इसे पूम समझ के लिए जा रहा हूँ मैं पूछती हूँ, इस फूल जैसे बच्चे को इस तरह फेखने वाली मा है या कोई डायन अरे ये तो आजकल आम होता है इस दुनिया में कोई माबा बच्चे को पाल नहीं सकते तो सलक पर पड़क देते हैं कोई कुवारी लड़की मा बन जाती है तो बच्चे को कच्र में दखेल देती है नजाने भगवान इसे पापियों को संतान क्यों देता है अरे ये तो भगवान जाने और वो लोग चाने मैं तो बस इतना जानता हूँ कि हम जो चाहते तो वो हमें मिल गया बरसों से प्रार्थना कर रहे थे कि भगवान संतान थे और देख संतान भी कैसे मिली बेटा ये हमारे जीवन में आशा की जोती बनके आया है मैं तो इसका नाम भी यहीं रखूँगी जोती, जोती सिंग ताटा आशू मा भईया बहुत अच्छी है ना हाँ बेटी इस घर में जोती के आते हैं हमारे नसीद चमक गया तेरे बाबा की तनख़ा भी बढ़ गए और फिर तू पैदा हुई ससच पुल मा, तुम क्या मुझे कच्रा पिटी से उठा के लाई थी मेरी कोई मा नहीं है, मेरा बाप नहीं है बोलो न मा बोला कोई हो या ना हो, हम जो है तेरे इसका मतलब यहुआ, मैं तुम्हारा बेटा नहीं हूँ मैं तुम्हारा बेटा नहीं हूँ अरे रमेश, जानता है वो क्या है, वो, वो तक कच्रा पिटी है अरे यहां, यहां कितने कच्रा पिटी है, एक, एक नहीं, दो, एक यह, और एक वो हुआ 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 हना हुआ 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 हुआUCK थ्र मिया बाल बाल कर दो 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 किवर कर दो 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 कर मैं पूछता हूँ पुलिस कर क्या रही है? एक मुझरिम ने सारे पुरांत में तहल का मचारख रखा है और पुरांत सारी पुलिस अभी तक नहीं गिर्फ-rtar कर सकी शर्म की बात है पुलिस डिपार्टमेंट के लिए यस सर मुझे यसर नहीं मुझरिम जवाला सिंग चाहिए उसे गिरिफतार करने के लिए मैं तुम्हें तीन दिन की मौलत देता हूँ मुझे यसर नहीं जवाला सिंग को ढूनने के लिए मैं तुम्हें दो दिन की मौलत देता हूँ मुझे यसर यसर नहीं, मुझे इम जौला सिंग चाहिए, कुछ भी करो, वो फोरण गिर्फतार होना चाहिए गिर्फतार तो उसे हम अभी कर सकते हैं, इसी वक्त, मगर ये भी तो पता चले के वो है कहाँ बेल्यामस, जी शेरु कहा है? पुलीस ने पकड ली और तुमने क्या किया? पुलीस से बज़कर भागाया शाबाश, तुम बहुत बहुत बादू रो शेरुने पुलीस को हमारे बारे में कुछ बताया? नहीं सर, जैसे ही पुलिस नों से पकड़ा, उसने अपने ही पिस्टल से अपनी जान ले लिए सच ना बोलना पड़े, इसलिए उसने अपनी जान दे लिए और कहीं तुम्हारी जानना चली जाए, इसलिए तुम भग पास्टेड! इस किरो में शामिल होने से पहले, मैंने तुम सब से कह दिया था, यहां जो भी आएगा, सर पे कफन बांद कर आएगा, जिसके सीने में वालात का दिल होना चाहिए, जिसे न पुलिस की गोलियों की परवा हो, और न अपनी जिन्दगी का लालच, अगर मैं तुम्हारी जगा होता, तो जानते हो क्या करता, अपनी जान दे देता, मगर अपने साथी को, पुलिस के हवाले नहीं होने देता, बहादुरों की फॉज में, एक बुजदल, सारी फॉज को तबाह कर सकता है, राजा! है दू जचांक हो ho, 1-2,3,2,6,1,1,2,1,2,3,1,2,1,2,2,2,1,2,1,2,2,2,2,3,2 , uli,3,2,3,2,1,2,2,2,2,1,2,2,2,2,2,3,2,2,1,2,2,2,2,3,2,2,1,2,1,2,2,3,2,2,2,4,2,2,2,3,2,2,1,2,2,1,2,2,1,2 ,1,2,2,2,2,2,1,2,2,2,2,3,2,2,3,1,2,2,2,2,4,1,2,1,2 अरे दो रूपय का बट्वा क्या बटन तक नहीं मिलता बटन? ए बटन! क्या बोली? अरे हम बोलता है दो रूपय में सब जगा मिलता है, समझे क्या? अगर मिलता है तो मुझे ला दे कमिशन मिलेगा? हाँ, वीस पैसे हर नक कमिशन दोँगा कितने चाहिए है? जितने मिले यह लोकर यह भी ले यह भी ले यह सब 20 रूपय के है? दीस पैसे कमिशन के हाँ, कमिशन दे दूँगा, कमिशन दे दूँगा नढर यह एक एक बट्वा Also एक डिजाइन का है हाँ हाँ, अलग-अलग डिजाइन के अलग-अलग संपल है तुम्हारी अपनी फैक्स ही है क्या? और नहीं तो क्या? इधर? इधर तिक-टिक, तुंग-तुंग तिक-टिक, तुंग-तुंग, तिक-ठिक ए, माल लेकल, माल यह लो, और यह कमीजन तिक-टिक, तुंग-तुंग-टिक-ठिक-ठिक-ठिक-ठ्रिक, तुंग-चुक-ठिक इसक्वसमी, मुसे तरह लीप तेंगे आप? ओ, शूरा, शूरा, शूरा thank you आभी लदाओ, यहां जो बाँ जगा तैंक्यू यह वएविवच कहां जाना है? हाँ, बस थोड़ी थोड़ी अड़ी लिखे मालों पड़ी? हाँ कहा तर दो? M.A. M.A? जी ज्या काम करने है? तिक तिक तूं तूं च्या मतलब? मतलब काटिंग काटिंग? तेलर निंग वाली काटिंग हाँ हाँ और सलाई? सलाई लोग खोद कर लाते है पॉरें गड़ी है हाँ वहाँ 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 अकेली हो? नहीं तो, इस शहर में आप जैसे बहुत कराख है मेरी शेतान कहा रहती? जहाँ जहाँ काटिंग करती हूँ मेरे घर आओगी आजकल कोई नहीं हूँ आजकल कोई नहीं हूँ आँगी अभी चले अभी नहीं अभी तो मुझे बहुत लोगी कटिंग करनी है मैं कल आजाओगी, आप मुझे काटे दीजे हाँ ठीक है बस ड्रावर को बोली है यहाँ छोड़ते मुझे मैं यहाँ उत्रूंगी ड्रावर, गाले रूख Thank you very much कलाओगी ना? हाँ हाँ, जरूर आओओगी बाबाबाबाबाबाबाबाब बाबाबाबाब मोठु राम मेरी किर एगी नह हाँ हाँ क्योंगी कोई बाबाबाबाबाबाबाबाबढाबाबाबाबी बाहरी किसए मा की दवा के लीए भी रुपे मिलके है और अपने बिजारी के लीए हुहु हुह हém साली, बन गई मैं उल्लु आज़ वेलकम जौला, वेलकम तुमने मुझे किसी काम से बुलाया तुम अच्छी तरह जानते हो कि ब्लैक बॉस बगएर काम के किसी को नहीं बुलाता क्या चाहिए, मुड़दा या जिन्दा मान जाये तो जिन्दा, वरना मौत के घाट उतार देना औरत या मर्द कराटे फाइटर जॉन जो मेरे स्मगलिंग के काम में रुकावट पैदा कर रहा है पिछले दस दिनों मेरे पचास लाक का नुफसान कर चुका है माल क्या दोगे एक लाक दो मन्जूर है यहां क्या करने है यहां क्या बेकने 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 स्राइब पर्षाण बंद कौन एट्व यहां किस लिया तुझे समझाने प्लैक बॉस के रास्ते से हट जा परना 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 रॉट्याओ हाँ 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 ब्लैक बर्स के रास्ते में आएगा नहीं शाब बाद जुआरा तुमने कमाल कर दिया कमाल माल माल हाजिर है ठीक से गिन लो जरूरत नहीं जो जवाला से खेलता है वो जल कर राख हो जाता है बहात खुब्सूरत है दिया मानता हूं मगर मैं तवाइफ को पहचानता हूं अरे जा हूंगी किसी दिन उठ गया जो मेरा हाथ बलम ऐसा मारूंगी मेरे नाम से कापता है जमाना जरा सोचके हाथ मुझे उठाना ओ तूने देखी प्रेमन जर्या ओ तोने देखी प्रेमन जर्या अब घुसा भी देख सावरिया मैं तो गिरूंगी बने के बिजुरिया मैं तो गिरूंगी बन के बिजुरिया जरा होने तो दे बरसात बलम ऐसा मारूंगी किसी दिन उठ गया जो मेरा हाथ बलम ऐसा मारूंगी अरे इदर देख ऐसा कोई मर्द होगा मुझे मारने से तुझे दर्द होगा ओ तेर से आना जल्दी जाना ओ तेर से आना जल्दी जाना रोज बनाना एक पहाना कल देखूंगी आज तमाना कल देखूंगी आज तमाना कल भी जो हुई यही बात बलम ऐसा मारूंगी किसी दिन उठ गया जो मेरा हाथ, बलम ऐसा मारूंगी कभी देखा जो सो तंके साथ, कभी देखा जो सा तंके साथ, बलम ऐसा मारूंगी किसी दिन उठ गया जो मेरा हाथ, बलम ऐसा मारूंगी खुले बालवाली पहिचाना अबरे तु दादों की उस्ताथ उजिन तु अपनी तिक तुंटुंग कर दिया माफ कर ना यास क्या है ना उजिन और कोई मिला नहीं इसलिए तु मैं ही मिल गए I'm sorry, माफ कर दे ना यार चला माफ किया पर मैं सोच रहे थी तु भी pocket मारे मैं भी pocket मारे यान्य दोनों कलाकार तो एक दूसरे की pocket मारने की बज़ा है अगर हम दोंनों मिलकी काम करें तु दुनिया की pocket मार सकते Very good idea, मिला हाथ आज से हम दोरों मिलकर काम करेंगे, okay? नहीं यार, तेरा गले से लागे यार, तेरा गले मिलने की आदत है, तेरा नाम क्या है रहे? आश्या, मगर सब लोग प्याल से मुझे आश्य कहते है है, सब लोग, आपनको ते इस दुनिया में कोई है नहीं, आपनका नाम है अनु, यह ले समझ, पर से कुछ मानना नहीं या, पादल है जब मैंने होश समाला, तो आपनके अडरेस मिला, क्यारफ, फुटपर्स, पर लड़की के लिए इस सड़क पर रहना बड़ी सगट की बात है जो भी देखता है, कुछी नजर से दिखता है, खाने को तो कोई दस पासा देता नहीं, पर यह इस इजज़त है न, इसके लिए दस से सो तक लगाने को ते यार आपन भी तंग आके कलाकार बन गया, और धंदा चल पड़ा, पर तू कैसे कलाकर मनी अपनी भी अजीब कहनी है यार, एक भाई था, वो बच्वित में घर छोड़के चला गया, बाबा किसी की यहां ड्राइवर की नौकरी करते थी, उसने उन्हें जूटे इल्जाम में जेल पिज़वा दिया, और थो कैसे मा की इससो क्यों तुमने मुझे बुलाया येफ, क्या चाहिए, मुर्दा या जिन्दा, तुम उसे जिन्दा लाओगे और मेरे हवाले करोगे, हारत या मर्द, बच्चा, ये काम किसी बच्चे को सब्ता, ये काम बहुत खतरनाक है जौला, चौबीस घंटे चारों कर पुलीस का पहरा लगा रहता है, इस काम को करने के लिए मेरे दो आदमी पुलीस के हाथों मारे जा चुके हैं, बोल, शादी के बीस साल बाद, शहर के मशूर बिजनसमैन, मिस्टर जे एन आनन के घर, उनकी क्रोडों की जादा का इकलोता वारिस पैदा हुगा है, अगर उस बच्चे को रास्ते से हटा दिया जाए, तो वो सारी जाइदात किसी और के हख में आ सकती है, और वो आदमी मुझे इस काम के बीस लाग दे रहा है, दस लाग मेरे, दस लाग तुम्हारे, इस्टर आनन की कार का नंबर क्या है, MHD 5075 इसा बंदोबस्त करके रखा है, देखता हूँ, अब वो बच्चे को कैसे लेके जाएगा, करेक्ट नमस्ते सब, सब ठीक है न, सब ठीक है, खोश या रहे, अच्छे सब, फिकर की कोई बात नहीं, अब तो साब भी आ गए नमस्ते सब, में सब कहा है, अपने ब्रेडरूम में चूँ! साहब आप यहाँ अरे साहब को यहाँ है फिर वो कोई था जो उपर गया जुवाला कहा ले जा दे उस बच्चे को तुम चाहते हो इसकी बली दे दी जाए या इसे कच्रा पीटी में फिक दिया जाए मगर तुम्हें इससे क्या मिलेगा रुपया अपने लालच के लिए तुम्हें एक बेकसूर बच्चे को उसकी मा से अलग कर दोगे एक दिन अपने स्वार्थ के लिए तुम्हे भी तुम्हारी मा से किसी ने अलग कर दिया था तुम्हे अनाथ बना दिया था इस बच्चे की तरफ देखो जो तुम्हारे हाथों में है क्या अपनी तरह का एक अनाथ तुम इस दुनिया को देना चाहते हो बोलो, जुआला, बोलो, बोलो तुमारा क्या फैसला है? रगवान पर फरुसार रखो, हमारा मुन्ना हमें जरूर मिलेगा हुले, हुले, हुले इरे बिचा हैंजब हुआ बोलो, पुआए हुआ हुआ Kuchk, chuchk, chuchk, chuchk healthy, Finnish पड़ आश्ट, मॉलेश, गॉट मॉलेश। गोट पॉलेश, ओ सुपाराओ जी, ओ शाराओ जी, अरे ओ पमजी, एड मिस्टार, दिल बालो मत बालो, दो दिन हस लो गालो, सर में हम पाव में मेट्टी, इस मत कोचम कालो, करलो पेल मलेश, करलो बूट पलेश, पेल मलेश, बूट पलेश, अरे ओ दिल बालो मत बालो, दो दिन हस लो गालो, क्या खूद, क्या खूद, क्या खूद, क्या खूद, क्या खूद तुम्हारी सूरत है, और जो तान वे खूद, क्या खूद तुम्हारी सूरत है, शीशे की क्या जरूरत है, शीशे की का जरूरत है, लो ये दंगी जूते में, वो देख के बाल बना लो कर लो दिल मालेश, कर लो गोट पॉलेश, कर लो गोट पीलॉट अ लोमत भालो, जो दिन हस लो गालो लाउ बहुग लाउन और सब्सक्राइस दिल धड़ के बातों भातों में या नी नाए रातों में जादू है अपने हाथों में जीरो से बन जाओंगी रो हमको पास बुला लो करल देल मारे शरल बूट को रै खरालो तेल बाले, खरालो पूटकोले, अरे दिल पालो पतु पालो, दो दिन हसलो गालो कल मिलना है, अकल मिलना है धर में दर से, अकल मिलना है धर में दर से हमने ये कहा, राजेंदर से, देखते ही है कोई खाली, जैसे हो काम चलालो करालो तेल माले, खरालो पूटकोले, खरालो तेल माले, खरालो पूटकोले करालो तेल माले, खरालो पूटकोले, खरालो पूटकोले ख्यंदर से घंदर्मराइश के माले ख़ीयर हए आप सब्सक्तिर बजया है ए रुप साली पीच मारे अड़ाए उसना बीच आटाओ, बीच आटाओ चालाओ झाल, बक्षद काल हुआ होाई हुआ हुआ ब पाल झाल झाल बड gerçek होrios मैं हूँ बाबा, आपका जोदी बाबा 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 जोदी मेरे बच्चे, मेरे बेटे जोदी तु यहाँ घर छोड़ने के बाद वक्त के आंदी मुझे जान ले गई मैं किया सिंदगी ने मुझे जो कुछ करवाया मैंने किया चुर्म करना अब मेरा पेशा है और जेल मेरा कर मुझे मालूम था बेटे तो कभी घर वापस नहीं आएगा लेकिन आप यह कैसे पहुंचे तो रम्दास के साथ मिलकर मैंने जो पाप किये थे मुझे न सिर्फ उनकी सजा बलकित अलम्दास के पापों की सजा भी भुगतनी पड़ रही है मैं समझा नहीं बाबा देखे तेरे घर छोड़के जाने के बाद दिन रात यह किसके लिए आंस उबाते रहती है उस खुनी के लिए खुन उसने जान बुचके नहीं किया वो उसे बार बार सताते थे हाँ हाँ जराजी किसे ने कुछ बात कहती तो खुन कर तो उसका तुमारे लाज प्याओ ने उसको बिगा रखा था कलको तुमारा खुन कर सकता था मेरा खुन कर सकता था वो तो शुकरसम जो बालेक ने मुझे नोक्रे से नहीं निकाला वरना जो तुमारे लाजले ने किया था ना आज हम चालकों में भीग मंग रहे होते नमस्ते बालेक देड़िक लिए मौफी चाहता हूँ हाँ चल बढ़ तुझे एक जरूरी काम सी शहर से बाहर जाना है जी बहुत अच्छा चल पारवती, पारवती, पारवती क्या है जगा? मालिक ने तुझे फॉरान आने के लिए बोला है तेरे खसम को पुलिस ने पकड़ लिया है क्या? मालिक आजो जाओ नमस्ते मालिक आओ आओ आजो आजो मालिक क्या अप्राथ हो गया मेरे पते से? बढ़ो बता दो बताए न मुझे मैं तुम्हारे पती को बड़ा शरीफ और इमानदार आदमी समझता था मगर आज पता चला कि वो स्मगलर है इसलिए पुलिस ने पकड़ लिया है सच अब क्या होगा मालिक वही जो तुम चाहो बैटो बैटो क्या? बैटे? नहीं बैटो बाबा मा उने तहां बड़ा जूल्म हुआ और तुमने उस कमीने को छोड़ दिया मैं करता भी क्या लेटे वो गड़े लोग हैं, पैसे वाले हैं उनके पास पैसा है, ताकत है ऐसे लोग कानून और इनसाफ को खरीच सकते हैं सच को जूट और जूट को सच बना सकते हैं तो कुछ भी करें दुनिया के नजर में मुझरिम नहीं वो धरम के अवतार हैं हाँ, हाँ वो धरम के अवतार हैं और हम मुझरिम सिर्फ इसलिए के मुझरिम की चाप एक बार हमारे माथे पर लगा दी गई है भबा यह चाप पचास बार लगे यह सो बार फरक नहीं पड़ता उस अधरमी धरमदास को जिन्दा छोड़ देना दुनिया में सबसे बड़ा जुर्म है जिसने जिसने उस देवी की इज़त लूटी बाबा बाबा मैं तुम्हारे नासों की सोगन खा कर कहता हूं मैं उस धरमदास को जिन्दा नहीं छोड़ूँगा कल जब सब कैदियों को काम पर लगाया जाएगा हम वहां से भाग जाएंगे रुक जाओ कर दो कर दो जाओ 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर रूर कि झाग्तर झाग्तर कर दो मेरा बार किलब ठौरा करेंए झाग्तर कर दो का नंदर्क बार केंए्टर पक किल चांतर को मेरा बार किली है! हआग झाग्तर मेरा है! अबड़।, पक मसफें, पक मसमाम गएग।! werd कर जाहाँ! चराआ बश्किले तुमारा जाओ, बुझे दुमारा जाओ, जुझे दुमारा जाओ, जुझे दूँए बाभा बाभा बेल प्ली करने अरे मेपर्स क्या वा, कहाँ गया? अरे? किसने लिया मेरा पर्स? मैंने नहीं लिया तुमको बोला किसीने, किसीने तो जरूर चुरा किसने? नहीं, आप तो जेंटल मैंने, आप किसी मा.. I'm sorry किसीने तो पर्स जरूर लिया किसने चुराया पर्स में.. किसने? आप भी जेंटलमन है, आप भी नहीं मार सकते कहा आ गया मेरा पर्स हा? हमको क्या मालूम अरे वा, वा, तुम्हारे होटल में पर्स चोरी हुआ क्यों, हुआ के नहीं? और बोलता है कि हमको क्या मालूम गर दे पर भी आना तुमको जग्रा करना है यह तुमको ठॉकर नहीं जग्रा करना है? तुमको हुमारे साथ जग्रा करना है? नहीं न.. हम अपर्स चापने ब merchant Oh टिक है, प्र अच्छा ऐसे करूँ हम बेल सांन करके जातेए, कल आकर पेमंट कर देंगे दो खकेदें आपको हो तक्क के ब्यांद मेंग. यहाज़र फटीचर फटीचर होटल है। एक लेटी ट्रावल में है और तुमको बिल का पिड़ा परागा वेतो कुमिंग सर यस सर कितना बिल है 47.50 क्या 47.50 लड़की की चाहिका इतना बिल? यस सर काथ रहा भाएंप मैंसरुफ, जुझ में पर्स के बाज़ ना, इस जब मेरे भाइया को ये बात मालूम पड़ेगी वो किते नाराज होगे आपकी भाई, क्या करते हुआ वह फॉरें में फॉरें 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 में है ना फॉरें कि मैंने आपको पहले की देखा है कॉलिज में देखा होगा कॉन से कॉलिज में बढ़ती हैं ती जब भईया सटेड्स गय थे न उसके पहले में कॉलेज में थी कला मंदिर के स्टेज पे देखा है मैंने आपको you यू पहुत है। याप अपने देख था वना हुअ याप आपको मुभार्कबार देने के लिए फैसरा हुई दो दिनों से मुझे हुआ हों पृष्वा माट द दो नेretरा है। लेकिन मेरी आप से एक request कीजिए दुख्यों की साहेता के लिए हम लोग एक program पेश कर रहे हैं विश्वामित्र मेनका मेनका के लिए कोई suitable dancer नहीं मिल रही मेनका आप बन जाएं तो मैं आपको कैसे ना कर सकती हूँ आपने मेरी कितनी मदद की है मेरी इससत रख लिए मुझे तो आपकी मदद जरूर करनी चाहिए तेंक्यू तेंक्यू वेरी माच लेकिन आपने ये तो बताया नहीं आप कहां से आये हैं, क्या करते हैं, आपका नाम क्या है मेरा नाम अर्जुन है मेरे पिताजी का नाम उपी बक्षी है और वो इस शहर के टी आईजी हो पुलिस है क्या हुआ खटमल खटमल है आप अगर मुझे अपना एड्रस दे तो मैं एड्रस देने की क्या जरूरत है, उससे क्या फाइदा होगा हां मैं तो जादे तर घर से बहार रहती हूँ रोज सुबह जल्दी निकलती हूँ घर से लोग सेवा के लिए रोज रात को लेट घर पर आती हूँ लोग सेवा करके लेकिन इस वक्त मैं रोज यहां होती हूँ पक्का तो फिर ठीक हम लोग को यहीं मिलेगी वेरी गुड वेटर जली से साब का बिल लेकर रहा हूँ चाइब इंगी तेंक यू माय तुम्हारे जेल से निकालने के तरकीब सोची रहा था कि पता चला तुम खुदी जेल से निकल भागे हाहा जवाब नहीं तुम्हारा किस लिए बुलाया तुम्हारे बगार मेरे बहुत काम अटके हुए लाग अब मुझे उन कामों से कोई दिल्चस्पी नहीं क्यों अब तक मेरे जेने का कोई मतलब कोई मकसद नहीं था इसलिए मैं हावारा बोगुले की तरह घुमता फिरता था अब मुझे मालुम है कि मुझे क्या करना है रोजी कमाने के लिए नए अपने माबाप की आत्मा की शांती के लिए तुमारे माबाप हैं सगी माँ नहीं ना ही बाप का पता है मगर वो माबाप जानता हूँ जिन्होंने मुझे कच्रे की पेटी से निकाला सीरे से लगाया पाला पोसा बड़ा किया एक राक्षस ने मेरी देवी जैसी मा की इज़त लोटी उसने खुद कुशी कर ले उसी राक्षस ने मेरे बाप को जल भीजवा दिया वो बदकार दलील दरीन्दा जा कहीं भी है मैं उसे डून निकालूँगा उसकी एक एक रक्षे डालूँगा उसके खुण से अपने माबाप को तरपन दोगा कौन था तुम्हारा बाप राम सेंग तो साथ में को जानते हूँ पुस अवतार पुरुष को कैसे भूल सकता हूँ मैं मेरे बच पन को जला कर मुझे जुआ बनाने वाला वही पहरपया तो है जिसके चेहरे पर धरम का जूटा नकाब है उसका नाम है धरम थास चलता हूँ क्या चाहिए बड़ा बला ब्रेट है हाँ है दो देना अच्छे बेटो देता है बड़ा ब्रेट देना कि खूँ अच्छे वाँ बड़ा देना वाँ कि खूँ बड़ा बला फ्ट देना हाँ कि खूँ अच्छे वाँ 盡़ की और दया मतनिश की कि एकेड से एसना। आप लूओ लूब लूजए लूए भी लूए लूए भूए नहीं आप लूए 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 बड़ने होता अजय दर कि अच्टू में जोह। हुआ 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 हुआ! कर तये घे ते हुआ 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 कर मैं part हुँ यू व network हाँ озब birthday yeah हाँ लाँ in एच़े कि पासरे कि अ कहा करोंगा ह॥एँ कि अ अ अ आय एच़ अँ आख है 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 थांति सनौ जी ये लो तुमारी जो नुक्तान हो बयर बहुत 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 महथ़ादी क्या करते हैं? वाह गृुर वाह, मान के. क्या कमाल क्या? क्या करते हो? मैं… तिक- तूग- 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 नहीं समझे न? तिक-तूग- तूग- तूग- वाह, वाह, वाह. क्या खुश्खबरी लेकर आए हैं आप लोग अकेले जोरा ने तुम साप का मूग काला करके भीड़ दिया है दुखो जाए यहांसे मैं तुम्हारी मनुश्चक्ले में देखना जाता गिरूट माल्ती आई जी तुम तो ऐसे सजदर्श के आई हो जैसे तुम्हारे बेटे के बजाए तुम ही स्टेज पे आपने करने वाली हो चलो देर हो चुकिये वहां हमारा इंतदार हो रहा होगा मैं जोगन हूँ तुम जोगी हो जोगी जोगन हूँ तुम जोगी जोगन हूँ तुम जोगी हो जोगन जोगी इस पार, उस पार, मेरा पें तेरा प्यार जोगन हूँ मैं, जोगन हूँ, हां मैं जोगन हूँ, मैं जोगन हूँ रिबाबाबाबा, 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 रिबाबाबाबा तू जोगन मैं जोगी, मैं जोगी, जोगन जोगी की होगी इस पार, इस पार, मेरा प्रेय, मेरा प्याम, इस पार, इस पार ए तू जो गन मैं जोगी, मैं जोगी विश्राम बन में दिया, संसार को त्याग के जाएगा तरं तू का आईस, मन से तू भाग के जारी जारी सुन्दर नारी, तुम भ्रष्ट मुझे करतोगी विश्राम बन में किया, संसार को त्याग के जाएगा परन तू कहा, इस मन से तू भाग के ए जारी जारी, ए सुन्दर नारी, तुम भ्रष्ट मुझे करतोगी तू जोगन मैं जोगी, मैं जोगी आई हूं मैं सर्द से अक्किया जड़ा, खोल तू आई हूं, आई हूं, आई हूं, आई हूं, आई हूं, आई हूं मारा टमाटर मुझे, किस दुष्ट ने बोल तू मारा टमाटर मुझे नहीं, नहीं, तू ही नहीं, नहीं, तू ही नहीं जोगसा है पिम करोगी तू जोगन मैं जोगी, ओ मैं जोगी मैं जोगन तू जोगी, ओ जोगी जोगी जोगी, जोगी जोगी, बोगी जोगी हाहा हुआ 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 है जोला क्या तुम जिस आजमी से अपने माबाब का बदला लेना चाहते हो ब्लैक बोस तुमें उसका पता बता सकता है क्या जोला धरव मैं पुछता हूँ ब्लैक बस का है बुल ब्लैक बस का है हुआ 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 बुल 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 हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है बहुत-बहुत महरबानी आश्यू जल्दी से मौरंपटी का समान ला अरे ये किसे ले आई तिक तुम तुम उस दिन मैंने तेरे को बताय था न एक आदमी ने बहुत सारे गुंडों की पिटाएगी थी ये वही है ला लेकिन इसकी यहालत किसने कर दी उनी साले गुंडों न वुफू वेरे कोटनी आश्यू? आश्यू? क्या वा? अनु मैने तुछे बताया था ना भगवार ने मुझे एक भाई दिया था और भगवार ने उसे मुझ से चीन लिया और आज उसे भगवार ने मेरे भाई को मेरे पास बेच दिया ये तु क्या कह रही है? अनु ये मेरा भाई है पर तु यह कैसे कह सकती है कि तेरा भाई है अनु यह देखा और और यह देख हाँ अनु एक दिन बाबा ने चलती लगड़ी से भाया को मारा था और मैं बचाने के लिए बीच में आ गई यह वही निशान है अनु वॉफ ओया Çो हाँ आशी मेरीम पर दो तो आकने ही है बहिया, इतने दिन तुब कहा थे? मैं दुनिया की सेर कर रहा था तुमारे जाने के बाद, उर लोग ने बाबा कर जेर बज़वा दिया और मां, यहां है, मेरे पास मां जिन्दा है, कहा है मां? कि अधिन्दा है, कि अधिन्दा है मा! मा इडर देखो! में उते रचापी! कि अधिन्दा है कि अधिन्दा है मा! देख मा! कौन आया है कि अधिन्दा के तरफ देखो ना मा! मा में तेरा जोती हूँ तेरा जोती हूँ मा! मा! मैं हूँ तेरा जोती! मा! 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 Position मा! मा! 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 मा आदे! मा तेरा. जल्दी करो हवाईजास के जाने का वक्त हो रहा है सरो वहीरे जवारत का बॉक्स लेकर तुम एरपोर्ट पहुंचो मैं तुम्हें वही मिलूगा तुम्हें अब तुझे भगवान भी नहीं बचा सकता चले जाने हैंसे तुम मेरा एक फोन तुम्हें भी गिर्फार करवा सकता है तुझे जाने हैंसे कर सकता है झाला भाला ये जो लिखाया जो पैसे ज अरिख पहसे भीन fag the CD oku oku तुम लोगों की जान को कोई खत्रा दे चुप चाप बैठे दो अरे बात क्या है कहा ले जा रहा हमें खामोश अरे बात नहीं बात नहीं बीमार है बेहोश हो गई है बेहोश हो गई है उमारी तो नहीं चुप चाप बैठे रहा हूं तुम्हें जरा भी दया नहीं मेरी शकल देखकर भी तुम यह सवाल पूछ रहे हैं तुम्हें अगर गाड़ी ले जाना तो ले जाओ लेकिन भगवान के लिए मुझे मेरे क्लिनिक तक पहुचा दो यह पहले से बिमान है और अगर फोर इन्राजने किया गया तुम उमर भी सकती है सुनो भई मैं डॉक्टर गनाते तुमसे बिंति करता हूं लेने कान है ले आओ भई तुम्हेर बहुत बहुत धन्यवाद भाई तुमने बड़ा उपकार किया अरु सुनो बेटा क्या ना मैं तुम्हारा जुआ लाओ कहां रहते हूं दुरिया की मरगट में मेरे कहने का मतलब है तुम्हारा कोई अपना है कौन है पोलीस तुम क्या गाम करते हूं खुन मेरे कहने का मतलब है तुम्हारा जनम स्थान का है कच्रा पेठी मैं बच्चे को खत्म कर दिने चाहता था डॉक्टर बोस मगर यह पाप इन हाथों से होना से का इसलिए मैं उस बच्चे को एक कच्रा पेठी में छोड़कर चलाया आशा अनू अनू जल्दी यहां से निकल चलें क्यों दरमदास से मैंने अपना बदला ले लिया है अब हमें इस शहर में रहने की जरूरत नहीं आशा का है आशा जरा बाहर गई है बाहर गई है इस वक्त बस आती होगी देखो अनू तुम उससे कुछ छुपाने कोशिश कर रही हो नहीं तुम मैं बता वाशा का है वो वो किससे प्यार करती है उससे मिलने कही है कौन है वो D.I.G. पूलिस का बेटा आर्चुन बक्ष क्या वो भी उससे प्यार करता है हाँ शादी करना चाहता है तुमने मुझे आज तक बताया क्यों नहीं यह नहीं हो सकता क्यों नहीं हो सकता क्योंकि वो पुलिस अफिसर का बेटा है तो पुलिस अफिसर का बेटा प्यार नहीं कर सकता शादी नहीं कर सकता कर सकता है मगर मगर तुम समझने की कोशिश क्यों नहीं करती कि मैं मैं जवाला हूं कहीं उनको पता चल गया, तो आशा का प्यार उसके लिए अंगार बन जाएगा, जिसमें हम सब जलकर राख हो जाएगी मगर उनको पता कैसे चलेगा, तुमारे पिछली जिन्दगी के बारे में आश कोई कुछ भी मालूम नहीं उसरब तुम जानते हो, मैं जानती हो और भगवान जानता है, और हमारे तिनों में से कोई भी पूलिस का दोस्त नहीं और उस जिन्दग में था भी क्या, तीन रात अपनी जान का खत्रा, छोप इस घंटी पूलिस का डर तुम्हें चीसे बदला लेना था, वो तुम ले चुके हो, वो बात खत्रम हो चुके है अब, अब आश के लिए तुम्हारे सेवा है भी कौन, मा, बाप, सब तुम्ही तो क्या उसके खुश के खातिर, तुम अपनी पिछली जिंदगी नहीं चोड़ सकते हैं, हाँ, नहीं चोड़ सकते हैं मालती, मालती दॉक्टर अंकर, कहा है वो? चला गया चला गया उसे देखकर, मुझे ऐसा लग रहा था जैसे तुम्हारा शक, शाथ ठीक है दॉक्टर अंकर मैंने भी उसे गवर से देखा बिलकल वही सूरत हो सकता तुम्हारा ही बेटा हू मेरा बेटा? मेरा बेटा, मगर तुम्हारे पेता ने तुम से जूट कहा था कि पैदा होते ही मर गया अगर अगर तुम्हें ये पता चलता कि वो जिंदा है तो तुम नए जिंदेगी शुरू नहीं कर पाती शादी नहीं करती यही सब सोचकर तुम्हारे पेता ने उसे कच्रा पेटी में फेट दिया तुम्हारी शादी के बाद मुझे ये सब बाते मालू हूं हमें फखर है कि पुलिस डिपार्टमेंट में तुम जैसा आफीसर मौजूद है जिसे अपनी जाती जिन्दगी से अपने फर्स की ज्यादा फिकर है हम ये भी जानते हैं के जवाला को पकड़ने के लिए तुम दिन रात कोशिश कर रहे हो हम तुम्हारे काम से बहुत खुश है हम समझते हैं के जवाला के केस के लिए अगर एक स्पेशल आफीसर एपाइंट कर दिया जाए तो तुम्हें काफी सहुलत हो जाएगी यस सर सेंड थे स्पेशल आफीसर इमिजेटली गुद मॉरिंग सर इंसे मिलो डियाएजी पोलिस मिस्टर ओपी बखशी जो तुम्हारे काम में तुम्हारी पूरी पूरी मदद करेंगे और यहें स्पेशल आफीसर मिस्टर अरजुन बखशी जो के लुगेएजुन MA उस आदमी औरतलर आपकी मिस्टर ने देखा है ना उुसे देखते हिब अजितने जानना चाहता हूं के उस आदमी को आपकी मिस्टर ने देखा है यह नहीं हाँ देखा है JULundert मिस्स मालती बक्षी, इन लोगों को देखी और बताइए, जिस आदमी ने आपको धंकी दी थी और आपकी कार उडा ले गया, वो इन में से तो कोई नहीं है, क्या कर रहो बेटा, सुबह से अपनी मां को पुलिस स्टेशन पर बुला लिया, और अब इन सब लोगों के सामने कर दिया, आखर इनने किस जर्म की सजा दी जा रही है, डॉक्टर बोस, जर्म मुझरिम करते हैं, और जर्म जब तक थाबित नहीं हो जाता, मौके के गवा को ये सजा भुगत नहीं पड़ती है, गोर से देखिए, मिस्स मालती बक्षी, क्या वो आदमी, इन में से कोई है, आप से बचान सकती है मालती, क्या हो माँ, कुछ नहीं, कुछ नहीं, बेटे, वो आदमी इन में से है, नहीं, वो आदमी इन में नहीं है, डॉक्टर बोस, आप इनने ले जाई, चलो मालती, इंस्पेक्टर, इस सर, इनने भेज दो, ये सर, चलो, चलो, एक्स्क्यूज मी, कैन आए, कम इन, येस, माइन इस किशोर, जी, मैं आप से कुछ बात करना है, आये, कहिए, काफी बरस मैं अमेरिका में था, हाली में हिंदुस्तान लोटाओ, वहाँ, आप क्या करते थे, वहाँ, एक्सपोर्ट एन इंपोर्ट, बाहर मुलकों में मेरा बिजनस बहुत ही अच्छा चल रहा है, आप लोगों की मेरवानी से, अब मैं चाहता हूँ कि हिंदुस्तान में भी अपना बिजनस टार्ट करो, यहां पास ही रहता हूँ, रॉक्विला, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? कुछ दिनों से एक आदम मुझे फोन पर कतल के धंके दे रहा है, उस आदमी को जानते हैं आप? वो, जी नहीं, और आज यह खत मिला है, इसमें भी धंके लिखी है, जोला, क्या आप जानते हैं उसे? हाँ, एक बहुत खतरनाक मुझरिम है, खतरनाक मुझरिम? लेकिन उसका महने क्या बिगाड़ा है, वो मुझे क्यों कतल करना चाहता है? आप नहीं जानते लेकिन मैं जानता हूँ, इससे पहले भी वो कई कतल कर चुका है, मगर, मगर क्यों? आप जैसे बड़े लोगों से रुप्या हासिल करने के लिए, आप उसके बारे में इतना कुछ जानते हैं, तो फिर आपकी पुलीस उसे पकड़ती क्यों नहीं? वो एक बुजदल आत्मी है, जुर्म करता है और कहीं छिप जाता है, मगर चोर और डाखों का तो कान यही है, यह तो पुलीस वालों का काम है कि हर वक्त होश यह रहे, ताके उन लोगों को कुछ करने का मौका ही ना मिले, यॉर राइट मिस्टर किशूर, मैं इसी काम में लगाऊँ, अगर जौला मुझे एक बार दिखाई दे जाए, तो फिर वो नहीं बचेगा, चाहे इसके लिए मुझे अपने जान की बाजी लगाने पड़े, मुझे आपसे यही उमीद है, कि वो कभी भी आपके सामने आया, आप उसे फारण गुर्फतार कर लेंगे, आप फिकर मत कीजिए, पुलिस आपके हिफाज़त के लिए, कोई भी कसर नहीं उठा रखेगी. Thank you. Thank you very much. सुनिये? जी. आपको कोई और फोन या खताए, तो फॉरण मुझे खबर दीजिए. जी, definitely. Bye. चलो, जल्दी चलो, खाना. ये क्या है? ये? बात ये है के, अमेरिका में रहते रहते, ये पहने के आदद पड़ गई है. ये पहनने से बहुत साफ दिखाए जाता है. चलो. सर, ये वो आदमी है, जिसमें Mr. Dharandaas का कतल होते हुए देखा है. क्याना में तुम्हारा? सर, ये गुंगा है, बोल नहीं सकता. ओ, ऐसी. तो Dharandaas का कतल तुमने अपनी आखों से देखा है. मैं कहता हूँ, बोलो. तुम जूट बोल रहे हो. ये कतल तुमने किया, अब तुम कातिल कोन है? जवाब दो, नहीं तो हड़ी पसली ये कर दूगा. तस्वीर बना के देखा सकते. Mr. Arjun, मैं किशोर बोल रहा हूँ. Yes, Mr. Kishore. मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ. कहिए? कल रात को ऐसे मेरे आंक खुली, तो मैंने देखा, मेरे बैटरूम की खिड़की के पास, एक आदमी खड़ा था. मैंने फोरण जाकर लाइट आउन की, और खिड़की खुली. मुझे देखती वो आदमी भाग गया. मुझे डर रहा है Mr. Arjun? कहीं ये वही जुआला तो नहीं. आप कहा हैं? घर पे हैं? हाँ, Mr. Arjun. प्रीज आईए. मुझे बहुत डर लग रहा है. आप वहीं इंदिजार कीजी मैं. थोड़ी दिर में आपसे मिलता हूँ. जी. हाँ, Arjun. तुम? तुम यह कैसे? ये मेरा घर है. तुम्हारा घर है? Mr. Kishore? मेरे भाई हैं. अच्छा, अच्छा, चलो इस बहाने तुम्हारा घर तो देख लिया. मैं Mr. Kishore से में ले आया हूँ. Hello Mr. Arjun. Hello Mr. Kishore. Sorry I kept you waiting. नहीं, कोई बात. Did you wait long? नहीं, 5 minutes. अच्छा मेरे दोस्तों से मिलो. आप है Mr. Arjun Bakshi. Special Police Officer. Mr. Wilson. Managing Director Kishore in Company. Mr. Jamil Ahmed. Nice to meet you. My P.R.O. My partner Mr. Rangraj. Hello. One of the directors of the Company. Mr. Bedi. Nice to meet you. Okay Mr. Kishore, let's go. Okay then. Bye-bye. अच्छा, एक introduction कराना दो मैं भूली गया. यह है मेरी भेन, आश्यू. और आप हैं. भाईया, मैंने आपसे कहा था ना, वो, वो, वो. वो, यही हैं वो. अच्छा अच्छा, अब समझा. तभी मेरे आने से पहले, तुम दोनों में खुसर खुसर चल देगी. मैं तो आपी से बात करने आया था, आपने वो जो फोन किया था, वो, वो, वो तो प्राइवेट बात है, चलिये न, रास्ते में कर लेंगे. कल राज जिस आदमी को आपने देखा, आप उसे पहचान सकते हैं? क्या वो पकड़ा गया? पकड़ा थो नहीं गया, लेकिन पकड़ा जाएगा. यह देखिए. अरे हां, यही है वो आदमी, बहुत बहानक है. लेकिन इसकी तस्वीर आपत्वस कैसे हैगी? एक गुंगे कलाकार ने बनाई है. उसने जुआला को ध्रमदास का खून करते देखा. वाइसी. उसका दावा है के जुआला कोई भी रूप बदल ले, वो उसे पहचान सकता है. फिर तो जुआला सिंग आपकी मुठ़्ी में है. सरकार जुआला सिंग को पकड़ने का इनाम देगी, सो देगी. मैं अपनी तरफ से आप एक लाग कुपे दूँगा. No, thank you. जुआला को पकड़ना मेरी प्रूटी. Excuse me, आप मुझे यही डॉप करते. Thank you. Best of luck. Thanks. Bye. Bye. . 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 एह, हम, हम समझा, वही गुंगयों जिसने पुलिस को मेरी तस्विर बना कर देती हाँ, जौला सिंग गुंगा बोलता भी है सिर्फ वक्त पर अच्छा, पुलिस के सामने गुंगा बनने क्या जरूर थी वो ज्यादा परेशान न करे तुम चाते क्या हो? रुपया, मोँ बंद रखने के लिए मिल जाएगा मगर तुम रहते गाँ शम्शान गेट के पास पहला ज्धुपड़ा करे दो है। करे 11. क है यह थ है बाइब! कि आज इस आज से चोहरा मर किया का जाज बढ़ाया बढ़ाया हो किस बात की हाश जिसके लिए आप दूराब परेशान रहते थे उसने खुद कुशी कर ली किसने खुद कुशी कर ली जुआला सिंग ने पीछ खेड़ा हडो पीछ फिरेगटो, पीछ खेड़ा हटो पीछ फिरेगटो इंस्पेक्टर यस सर लाश को पोस्थ मॉटम केले फिछ दो तीछ में अच्छा कोंगे की लाश काई अपकर तो मैं तो कहता हम वो जो कोई भी था उसने जो कुछ किया बहुत अच्छा ही किया अगर वो जन्दा रहता तो एक नए दिन जरूर पकड़ा जाता और कान उनों से कड़ी से कड़ी सजा देता लेकिन शाइद सौदा उसे मन्जूर नहीं था इसलिए वो दुनिया और दुनिया वालों के सजा से खुदी मुक्त हो गया पैटी तुम भी अपने दुख से मुक्त हो जाओ जब ये कर्ज चुका दिया जाता है तो रिष्टा भी खत्म हो जाता है पैटी तुम भी समझ लो के तुमने अपना कर्चुका दिया और इस रष्टे को खत्म कर दिया ड़ी ड़ी ये है मिस्टर किशोव अच्छा तो आप हैं नाइस तो मीड़ी बिस्टर बक्षी अब डूडू मिस्टर किशोव आईए बैठिये आपका जिकर तो बहुत सुना है अर्जुन से प्लीज कहिए क्या हाल है जो तो पुलीस ओफिसस के दर्मियान बैठा हो उसका क्या हाल होगा फर्स क्लास है बहुत हाजिर जवाब हैं आप तेंक्यू आप मैं मुमी को देकर आता हूँ क्या देख रहे हैं आप के यह मकान आपकी बहन के लायक है या नहीं नहीं यह बात नहीं तो देख रहा था के मैंने आज तक किसी पुलीस ओफिसर का ऐसा शांदर मकानी देखा अचाँ चाँ चाँ मैं समझ गया आपका मतलब अक्सर बहुत सारे लोग यह बंगला देखकर चक्र में आ जाते हैं दरसल यह बंगला मेरा नहीं है मेरी बीवी का है मेरे ससूर की मौत के बाद उनकी सारी जायदाद मेरी बीवी को मिल गए इसलिए बंगले का नाम रखा गया है मालती महल I see Mr. Kishore यह है मेरी ममी नमस्ते जी बालती तुम इसरे खड़ी क्यों हो इदर आ जाओ ना बैठी है न इन से मिलो मालती अर्जुन जिस लड़की की बात कर रहा था यह उसके भाई है रिष्टे की बात करने आये हैं मेरी तरफ से कोई इतराज नहीं है अगर तुम्हे कुछ बात करनी हो तो कर लो मैं कपड़े बदल के आता हूं अर्जुन इस बंगले का आर्खिटेट कोन है अ क्या नाम था वो अर्जुन इस बंगले की तरफ इनका बहुत ध्यान है इनने अच्छी तरह से बंगला दिखा दो अच्छा भाई ये आईडिया ममी का है और ये टीवी यहां रखने का आईडिया मेरा है आई सी गुद अच्छा तो ये हमारा जाइनिंग सेक्षिन है और वो कमरा अधर जहां मैं रहता हूं आजाओ ममी ममी जरा मैं जरा को चलिये हालो हार जुन बख्षी है अश्यू हाँ सब ठीक जा रहा है सब ठीक जा रहा है हाँ तुम बोलो क्या कर रही है बंगला बहुत बड़ी है क्या ये दुसरा बटरूम है आई सी अहाँ लवली सूपर एक्सलन बेटी मैं एक बात पूछू बताओगे आप यही पुछना चाहते हैं न क्या तुम वही जवाला नहीं जो उस राद धमकी देकर मेरी कार लेकर भागया था यही न हाँ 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 वह मही था तो फिर जो मर गया मेरा दूसरा रूप मैं जो कुछ भी हूँ मैं सच कहता हूँ मेरी बहन बहुत अच्छी लिड़की है उसके खुशी के लिए मैं अपना सब कुछ दे सकता हूँ मुझे उम्मीद है मेरे बारे में सब कुछ जानते हुए भी आप उसे अपनी बहु बनाने सना नहीं करेंगी एक बात और बताओ बेटे क्या आशा तुम्हारी सगी बेहन है तुम्हारा उसका एक खुण है मेरी रबो में किसका खुण है यह तुम्हें खुद भी नहीं जानता मा बाप भाई बेहन कोई भी तो नहीं जिसे मैं अपना सगा कैसे कूँ तो तुम कै तुम्हें अपने जनम के बारे में कुछ नहीं मालूँ मैं तो सिर्फ इतना जानता हूँ कि मैं कच्रा पेटी में पढ़ा पाया गया था कच्रा पेटी में हाँ आशा उस देवी की बेटी है जिसने मुझे कच्रे से निकाल कर सीने से लगाया मुझे बाला पोसा मेरी खातिर दुख सहे बिचित्तो तुम नहीं जानते तुम्हारी असली मा कौन है मा हुँ लोग कहते हैं मा शब बहुत पवित्रा है प्यार दया ममता और बलिदान का नाम मा है भगवान का दूसरा रूप मा है मागर ये शब सुनते ही मेरा खून खूनने लगता है मेरा बस चले अगर मेरी मा मुझे मिल जाया तो मैं उसके टुखडे टुखडे कर डालू अपनी हवस को पूरा करने के लिए उसने पाप किया और अपने पाप को छुपाने के लिए ना प्रिस्ट कर जाया मुझे शहर की गंदगी में फेट दुख पतारी ऐसी डायन को क princip किशसे मा कैसकता है कैसे मा कैसकता है आधी माजी आजिए मिज्टरें पिए देखेश CRI कि मा को गंद भी ऐसी गश्कयद दूरे पढ़ते है चलो उपर लेज़े क्या बात है मालती मैंने आपके साथ एक बहुत बढ़ानिया किया है क्या किया है तुमने जो एक औरत को शोबा नहीं देता क्या है कुछ बताओ भी तो अभी जो अभी जो आदमी आया था मिलने किशोर वो वो मेरा बेटा है क्या वो मेरे वो उस बाप का फल है जो मैंने शादे से पहले किया था पिताजी ने मुझे विश्वास दिलाया था कि उन्होंने आपको सब कुछ बता दिया मगर आप मुझे पता चला कि उन्होंने आपको अंधेरे में रखा इस और जानता है वो तुम्हारा बेटा है नहीं त्रीके मैं अभी जाकर उसे बताता हूँ और उसे यहां लेकर आता हूँ नहीं नहीं ऐसा मत कीजिए क्यों वो वो नहीं वो क्या उसे आप यहां नहीं ला सकते आपको उसको यहां नहीं लाना चाहिए आप उसे यहां नहीं रख सकते है मदर क्यों वो मुद्रे में जुआला सिंग है जुआला? जुआला मरा नहीं वो जिन्दा है एक पुलिस ओफिसर की बीवी और एक पुलिस ओफिसर की मा होते हुए तुमने यह राज चुपाय रखा तुम जैसी औरत अपने पती के मुँपर एक तमाजा है अपने बेटे के लिए गाली और समाज के लिए कलंगा ठीका जुआला तुम्हारा बेटा सही मगर आप वो नहीं बचेगा बेटा, बेटा मेरी बाटा सो नहीं बेटा बेटा सही मगर बेटा सही में झानाााा से बढमी मगर ठीका बेटाए है झाल झाल कर दिल्टामीन दिल्टाइ। मेरी तरफ ऐसी फटी फटी आँखों से क्या देख है रान हो के अब तक जिन्दा कैसे मैं मैं मरने से पहले एक बार तुमसे मिलना चाहिए पर दार दे मिल बेटा का आज तक आज तक सरफ अपनी मास नफ्रत करता था लेकिन लेकिन तुमने आज जो किया उससे दुनिया की हर मास नफ्रत होड़ी है मैंने तुमरा विश्वास किया तुम्हे सब कुछ सा सच बता दिया मगर तुमने मेरा विश्वास का दुम्हे अपने बेटे को मेरे पीछे लगा दिया ताके इस दुनिया में उसका नाम हो उसका मान हो मैंने सोचा तुम्हे एक मा हूँ तुम्हारा एक गेटा तुम्हारे सीने मेरी मा का दिल होगा तुम्हे तुम्हे एक औरस के रूप में नागिन निकली यह मैंने ही जानता था कि तुम मेरी मा से भी ज्यादा जलील हो उससे भी बड़ी डर जाके तुम्हे किसी कमरे में बंद करके अपने बेटे के हवाले कर दो मैंने जान बुच के तुझे कोई दुख नहीं दिया मेरे विश्वास कर, मेरे विश्वास कर बेटा चल चल बिल साथ तुम्हे कोई आ रहे, चल मा मा क्या है बेटा कहा है वो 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 कम तुम्हारा बड़ा बेटा वो यहां क्यों आएगा वो यहाँ आया है यह नहीं नहीं सच कह रही हो मा हां हां मैं सच कह रही हू यह लहू भी सच बोल रहा है यह लहू के निशान में सच बोल रहे है मा बोले तुमने उसे कहाँ चुपा रखा है अच्छू अच्छू लुख जो बेटा मेनी बात बहूंगो उसे कुछ मत कहाँ से जाने दो बेटा में कहो के वो तुम्हारा बेटा है और अपने बेटे को बचाना तुमारा थर्म है लेकिन मैं एक पुलिस आफिसर हुआ और एक मुच्रिम को पकड़ना मेरा थर्म है जो आ तो मुझे मां हुआ कि मुझे लाए? लाए लाए मा मा मा. मा मा. मा? क्याववा मा NAIT? क्या हुआ मालती क्या हुआ मालती कुछ नहीं कुछ नहीं तो फिर तुम चिल्ला क्यों रही थी अगर आप लोग बुरा नमाने प्लीज अफकोर्स थैंक यू मालती यह क्या बचपना है रज्जुम सर्पम मन्यते जहां रशिदे के समझ लिया साफ है नहीं जॉप्टर अंकर यह सच मुझ वही है जो अला सगमारा नहीं वो सिंदा है यह तुम कैसे कह सकती हो खुद उसने मुझे बताया आशू आशू क्या ख़बर है उन लोग ने हाँ कर दी आशू का है पहले मुझे बताओना हां कर दी हाँ आशू के माबाब मान गए आशू आशू की तो शादिया बहुँचाईगी उसके बाद उसके बाद हाँ उसके बाद उसके बाद तिक तिक तुंग तुंग दिल धड़क रहा है इसका क्या सबब है इसका क्या सबब है हर दिल धड़क रहा है इसका क्या सबब है प्यार हो गया है इसका ये मतलब है फिर तो रब ही रब है तिर तो रब ही रब है तिल धड़क रहा है इसका क्या सबब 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 है तिल धड़क रहा है इसका ये मतलब है तिल तो रब ही रब है तिल तो रब ही रब है कितनी किताबे पढ़ डाली सारी राज जगे लोगों को जगाया आगल कलम लेके बैखे कितनी खती है चले नहीं आया नेंग उड़ गई है इसका क्या सबब है आँख लड़ गई है इसका ये मतलब है दिल घड़क रहा है अहा दिल घड़क रहा है कलियां हो खलियां चटकती हैं अगर काटे चुटते हैं खुरों से बदन में खुरों से बदन में वादर बरसते हैं अगर शोले उठते हैं मेरे तन में मन में आँख लग रही है इसका क्या सबब है प्यास बुझ रही है इसका ये मतलब है दिल घड़क रहा है आँख दिल घड़क रहा है जो भी सबब हो होने जो हसने रोने दो खुश लहा के इस प्यार में छोड़ो ये बाते रहने दो अब कुछ कहने दो खुल के इस बहार में फूल खिल गए है इसका क्या सबब है दिल मिल गए है इसका ये मतलब है दिल घड़क रहा है इसका क्या सबब है प्यार हो गया है इसका ये मतलब है दिल घड़क रहा है दिल घड़क रहा है इसका ये मतलब है अरे बही अर्चिन इस बंगले के आर्किटेक को जल्दी बुलाओ क्यों वो दर्वादे चोड़े कर रहे है ना किसली है खाना इतना मज़दार है कि शादी के बाद इस घर का खाना खाकर मेरी ड़ली पत्ली भेन जरू तुन तुन बन जाए मज़ा करना तो कोई आप से सीखे साहर जरे सार आप से मिलना जाते हैं उन्हे तरह कहो बैठे मैं आप याता हूँ मैं आप कीशेचा सार लगता है मैं खरत भाफ तल्स का आए आज अरजन का बर्तदे है अच्छा वह एपी बर्तदे थैंक यू सूखा थैंक्स क्या कुछ खिलाओ खिलाओ भीने माँ ने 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 मिसरजन सार मुझ आप से कुजरी बात है तो एक मिनिट मिस्टर किशोर जेलर साथ यह मिस्टर किशोर मेरे होने वाले ब्रदिन लो किशोर मिस्टर बेवी अजय हैं मुझा नाओ लिए भी पर अजय है अजय है किसी भी शरीफ आदमी को पहली बार देखते हैं तो हमें शक होने लगता है हुआ शूत आफ बशीटाब एजादध दीजिया शेओ अरजून अरे भई याशू आई भईया चलो भी चलती हो माजी, जी तिरो बेटी मैं भी आए माफ कीजेगा मैंने आपको यहां बुलाया और आपको तकलीटी बात असल यह है कि मुझे शक है कि मिस्टर किशोर और जॉला सिंग एक ही आदमी के दो नामे लेकिन यह कैसे हो सकता है यही तो हमें मालूम करना है जॉला सिंग की मौत के बारे में अभी तक हम लोग पूरी तरह कुछ नहीं कह सकते उस मिस्टर किशोर जॉला सिंग की शकल एक दूसरे से बहुत मिलती जुलती है कई आदमियों की शकले एक दूसरे से मिलती जुलती है मगर उसको पैसाने का इक तरीका है यह देखिए जेल से भागते बग उसकी दाहिनी पिंडली पर गोली लगी थी पिंडली का वो निशान जूर मौझूद होगा उसकी करीब की नदर कम जोग है पढ़ने के लिए उसे इतने करीब से देखना पड़ता है उसके इलावा पुलीस रिकार्ड में उसकी उंगलियों के निशान मोझूद है अगर एक मार शक पैदा हो जाए तो वो शक दूड कर लिने में कोई हर्थ नहीं वह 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 वरे स्प्राइड हाँ आप तैनिस केलते हैं कभी वी शेलता हूं रेकेट बहुत अच्छा है अँ अरे खड़े क्यों को बटन आओ क्यों कैसा नहुआ कोई काम आगया क्यों विना काम के मैं सघर में नहीं आसकता अरे वह तुमानो या ना मानो तुमायो किसी जरूरी काम है लेकिन तुमारा काम होने वाला नहीं अब मतलब यह कि बिना वर्दी आया हो अराशा गर पर नहीं है अरे शंकार कुछ पीने करे लेगा हो भेई यह निची क्या देखा देखा गिर गए यह ने ने कुछ नहीं ऐसे ही आपका चश्मा बहुत खुबसूरत है थैंक यू थैंक यू थैंक यू नंबर ग्लासे नहीं है, सिर्फ संग्लासे नहीं है आपका असली रंग ही है जा मतलो मिया मतलो आपकी याँ हुबर भी जब मैं अमेरिका में था तो फैशन के लिए यह कॉंटेक्ट लेंस लगवाय थी देखिए ना यह यह रे अरे वाँ लावे यह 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 एक बात बताने आपको मैं भूली गया क्या हम सब सोचते थे के जुआलासिंग मर गया लेकिन वो जिन्दा है हाँ आपके सब्सक्राइब तुमने तबी कहा था हाँ मुझे मालूम है तुम मुझे डराने के लिए मजाग कर रहे हो हाँ नहीं ऐसी कोई बात नहीं है यह यह देखिए उसके खिलाब कितनी शिकायत थे पढ़ी इसका मज़ब है जुआलासिंग अभी दख लोगों को डरा धमका कर लूट रहा क्या देखते कॉली है क्यों अने मेरी नादर कंदर नहीं है अब पर्ड़त अधिशन अधिशन शंकर जल्दी कवर भागया अधिशन क्या साफ परना नुचे? क्या साफ परना नुचे? अच्छ तो मैं चलता हूं अरे इती जल्दी भी क्या है? ठेरा जोड़ी दर मुझे कही पहुंचना है प्लीज अच्छ अच्छ क्या बाज वाज प्लीजे वाज़ी बाय वाज़ी बाय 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 कि प्लीजे झाल कि आप प्रवार मखा शक कर रहे हैं कि शोर की उगले कि निशान जो उसकर लिए के लाइटर से मिले हैं पुरिस के रिकौर से नहीं मिलते दियस्त आरजुन बकशी उखी उदियों कि निशान जो तुम लाय हो मैंने भी देखे ए उनमें लकीरे गुम्हें ये पतली-पतली लकीरे जो हर आदमी की उंगलियों पर होती है, उसने तुभे बेवकूब बनाया, सही नतीजे पर पहुचने के लिए किशोर की उंगलियों के सही निशान मिलने चाहिए नहीं, मेरे भाईया ऐसे आदमी नहीं है, वो तो मैं भी जानता हूँ, तो फिर बाग और वोई सवाल क्यों करते हो, मेरी ड्यूटी, तुम्हारी ड्यूटी ये भी तो है, कि कोई उनके नाम पर कीचर न उचाले, वो तो हम दोनों का फरस है आशू, लेकिन किया क्या जाए, सरकार को शक हो गया है, कि तुम्हारा भाईया, जेल से भागा हो एक मुझरिम है, एक हूनी है, ज्वाला सेंग, नहीं, सरकार का शक जूटा भी तो हो सकता है, मेरे लिए इससे बढ़कर और क्या खुशी हो सकती है, मैं भी तो ये थाबित करना चाहता हूँ, आशू, अब इसके लिए मुझे तुम्हारी मदद की जरूद है, तुम्हें मेरे प्यार की सौगन, अपने भाईया की इज़त की खातिर, मुझे अपने भाईया की उंगलियों की निशान लाजो, हाँ, जूस पीलो, ये भी कोई जूस का वक्त है, जूस पीने का भी कोई वक्त होता है, मैं इतने प्यार से निकाल कर लाई हूँ, तुम्हें पीना ही पड़ेगा, अच्छा, लगा, सुनो, कि मैं जूला हूँ, नहीं, हर जूली हिसामित करना चाहता है, कि तुम जूले नहीं हो, सरकार कर शक चुड़ा है, मेरा दिल कहता है, तुम जूले नहीं हो, हाँ, मेरी बोली वाली बेहन, कुछ लोग साम को पकड़ने के लिए, सारा घर खुड डालते हैं, और जो अकलमन है, घर के भार बैटकर बीन बज़आता है, ताके साम अपने बील से बाहर निकल आदे, और वो उसे आसानी से पकड़ दे दे। आजुन भी यह कर रहा है, बहुत अकिलमन्द है, सरकार का शक सच्छा है, आशू हूँ, मैं ही जुआला हूँ वही जुआला, जिसका जिकर सुनते ही पुलिस वालों की नेंदे हराम हो जाती है, जिसके नाम से दुनिया थर-थर कामती है, जुआला के जुआला के जुआलों की कहनी तो हर कोई जानता है, मगर वो क्यों जुआला बना, वो कहनी कोई नहीं जानता है वो बताने की जरूरत भी नहीं है यह राज आज तक मैंने तुमसे चुपा लगा ताके तुम्हारे तिल को तफ्लीफ नूँ और आज तुम्हारी खाती ले राज तुमबर खोड़ रहा हूँ यह मेरे हाथ का निशान जाकर अरजन को दे दो उससे का के आकर मजी किरफ़तार करे का थे कै तुम्हारा फटों अगर तुम्हारी मदशाagar जांन मुझी किरफ़तार कर लें तुम्हारे लिए कितनी हीसद होगी तुम्हारे ब्याता ज्वता ड़ीवन में खुशे ही कुशिय होगी मुझे ऐसी कुछ यह देए चाहिए, जिसके लिए मुझे तुमारे मने दुनी पड़े हम दोने का बहुत का रिष्टा नहीं किस माने तुम्हे जनम दिया है, मैं नहीं जाती है अगर मैं सिर्फ इतना जाती है, क्या आप एक दुसरे कुस्तागों से भी जादा प्यार करते तुम्हे मेरे लिए इतना कुछ किया, आपके जान तकी परवा नहीं की तुक्या मैं तुमारे लिए ना भी देख सकते कुछ भी हो, वे तुमरे साथ से जोड़ोगी वे तुमरे साथ तुम्हे जोड़ोगी तेरा मेरा साथ कपकर तूड़ चुका है बेहन और पेटी पराया धन है जब इसके शादी की बात पक्य हो जाती है तो फिर वो पराई अमानत है पहले रिष्टे, पहले रिष्टे सब तूड़ जाते है आप बेहना ती अध है पहले जी मेई अध थे जाते है यह जाते है वे जाते है क्या है? अग्य है ये याचेन का हुआ चलब चबख चलबा उस्ते साथी बास का हुआ अब क्या होगा? जब मचेरा पानी से बरे तालाप में अपना जान भेगडा मचली इदर से उधर भाग कर अपनी जान बचा सकती है तेकिन अगर तालाप का सारा पानी निकाल दिया जाए तो मचली अपनी जान कैसे बचाहे? वह वह खोड़ी खुछिली कुछ करना होग़ भाघ वाघ लिशन नहीं, नहीं. चुँ यासे बाख चलो नहीं, आशू मैं कहते हुआ यासे चलो मैं आशू, मैं मैं कहते तुह रही कासा अशू चलो अशू लेकिन, लेकिन अन्नो इते क्पान खुद कर लेगी, चे लो पाशू तुम, तुम यहा जौला किदर है? सम्षान में शम्षान? हाँ, इतने बड़ी बड़ी जौला है ओ शरप, मैं पूछ रहा हूँ, जौला से किदर है? मैं किसी जौलेवाने को नहीं जानती नहीं जानती तो उस बंगले में, करने क्या गई थी? आप क्या करने गए थे? मैं अपने काम से गया था मैं भी अपने काम से गयी थी क्या काम? टिक-टिक, तुं-तुं बक्वास, बंद करो, और मेरी बाग का जवाब दो मिस्टर किशोर से मिल लेगे थी वो किशोर नहीं जौला है वो मै नहीं जानती तुम सब कुछ चानती हो सीजी तरह बता दो, वो कहां चुपा है? मेरे दिल में. मजाग बंद करो और कान खोल कर सुन लो. तुमने अगर पुलिस का साथ नहीं दिया, तो जेल भिजवा दी जाओगी. भिजवा दीजिये? तुम क्या समझती हो? वो तुमें जेल से निकाल कर ले जाएगा? जरू ले जाएगा? मर्द से प्यार करती हूँ. तुम एक बेवकूफ लड़की हो. क्यों एक मुझरिम की खातिर अपनी जिंदीगी बरबाद करना चाहती हो? तुम्हारी भलाई इसी में है कि तुम मुझे उसका पता बता दो. यानि आपका काम मैं कर दू. मगर तंखा तो आपको मिलती है. अगर तुम मुझे बता दोगी, तो मैं तुम्हें सरकार से इनाम दिलवा दूँगा बहुत बढ़ा ही ना. बहुत बढ़ा ही ना? तो इसे आप रख लिजिए, आपके पस खाने बेने को बहुत है. तुम इस तरह नहीं पकोगी. इंस्पेक्टर, इससे हवाला तमें बंद कर दो. राइजार! राइजार! जोला, नहीं जोला, भाग चलो, भाग और जुन बक्षी है सर, जोला जोला को भुला जाना है जोला, में कहता हूं, रुग जाओ, नहीं तो गोली भार दूगा कर दो कर दो कर दो और भूलो से लूलो! मझाल, मुद़ उना वप दोलो! मझाल, मुद ही कर पूलो! Diese मुटे लूलो! अनु ? अनु ? क्या हू अनुको ? जा डरी जहा को दक्टर लेपके जो आनु ? जोमा मैं मनने जाती, जोमा मेरा सकना, मेरा मेरा सकना अथुना देगिया मैं इचिब चीना जाती मचालो अनु चीना ढुझान, तुफुचा जोटे नहीं जाजए को जाते हैं पुझान, तुफुचा जाते हैं तुफुचा जाते हैं — अरचन! — अरचन! आज मेरा कोई नहीं रहा, जिसे मैं अपना कह कर बुकार सकूxt मेरी जिन्दगी में सिर्फ एक अनुथी जो मेरी थी मेरी है तुने उसे भी मुझसे छेन लिया नफरत और इंतकाम की आग जो मैंने बुजा दी थी तुने आज उसे फिर से सिंदा कर दिया याद रख ये आग तुझे ओ तेरे सारे खांदान को जला देगी मैं 24 गंटों के अंदर तेरी जान ले लूगा हलो मैं चौला बोल रहा हूं किशोर किशोर नहीं चौला आपके बेटे ने मुझसे बतला लेने के लिए मेरी अनुकी जान ली है 24 गंटों में उसकी लाश लाकर मैंने आपके कदों में न फेंग दी मेरा नाम भी जौला नहीं नहीं हलो एधि जए기는 आपके मरा आपके आपके नार्चा है क्जूला यजए परकाँ द्रूशन पस्तय बाहर आपके इला मेरे दिल काप रहा है, तु ये नौकरी छोड़ दे. नौकरी छोड़ दो? हाँ. मगर किसलिए? ये अभी जो फोन आया था, इसलिए? तुम चाहती हो, कि मैं उस बुजदिल की धंकियों से डर जाओं, और चूड़ियां बैने के घर बैठ जाओं? बेटा, मेरी बात सुन, मेरे कहा मान, कोई, कोई खास वज़ा है, जिसके लिए मैं तुझसे बिनत्री करती हूँ? वजय मैं अच्छी तरह जानता हूँ मा, तुम्हें अपने बेटे की जिन्दगी की फिक्र है, मा की ममता ने तुम्हें इस वक्त कायर बना दिया है, मगर एक बात सुचो, उस हत्यारे ने बेकसूरों पर जुल्म किये हैं, अगर कल वैसा ही तुम्हारे खर में हो, तुम्ह अगर तेज खंटों के अंदर जिन्दा या मुर्ता, मैं उसे सरकार के हवाले नहीं कर दूँ, तो मैं तुम्हारे बेटा के लान के लाइक नहीं हूँ अगर के लिए मेरी सहाथ है किजी, आपको मालमे किशोर कहां छुपा हुआ है, भगवान के लिए मुझे पर दया कीजिए, आप जा कि उसको समझाईए, के बेटा, तुम जिसकी जान लेना चाहते हो, वो कोई गयर नहीं, तुम्हारे अपना भाई है, मुझे विश्वास ह वो अपने भाई की जान बख्ष देगा, इसका क्या भरुसा कोई मेरी बात मानेगा, मैं उसका कौन हूँ, वो दोनों तुम्हारे बेटे हैं, इसका किन तुम्हारे सिवार कौन देला सकता है, ये बात तो तुम्हे जा का कहनी पड़ेगी, मुझे? मैं तुम्हे पहुचा वो बेटों में से एक की मौत के जिम्मेदार तुम होगी, नहीं, नहीं, नहीं अर्जोन, आप तेरी जान लेना, एक सेकंड का काम है, मगर मैंने कहा था, तेरी जान 24 घंटों में लोंगा, सुने करदे में एक हैसे कि झॉब दॉब लूगल गर्फू टॉब लूगटॉ इंजल झाल outro राप शॉब Instagram राप assignments चाप गटेंटें दुजाक सिर्टारी दोखें मेल आया है बिल खेंटे तुधे दता चुकिय है चार खेंटे बाकी है और इस चार खेंटों के तुझे मर न है माद पाने तक जीदे, जीदे आफे तो मत ले, तेरी जिन्दगे और माद के कहाने, आज ये कहते होगी, इसने किस बेर हमें इसे, मेरी पेगुना नुसी जान दिया, आज ये तरफ तरफ कर अपनी जान देगा, तब इसे पता चलेगा के माद का क्या मज़ा है, बेटा, ओ, तो आप आगई, अपने बेटे की जान बचाने के लिए, हाँ? मैं तुम से भीक मागने के लिए आई हूँ, ये रुपे पैसों का धेर नहीं, जो खेरात में दे दिया चाहे, मैं जानती हूँ, मगर जब कोई जोली फेला के भीक मांगता है, तो उसे जीवन दान भी दिया जा सकता है, दिया जा सकता है, मगर इसकी जिंदगी का दान नहीं दे सकता है, इस बेरहमने निर्दोश की जानी है, और वो भी एक लड़की है, खून का बदला खून है, मैं हाँ जोडती हूँ, तुम इस दी गड़गडा रही हूँ, यो कि इस तुम्हारा अपना बेटा है, लिकिन फर्स करो, जिस लड़की की इसने जान ली है, वो अगर तुम्हारी अपनी बेटी होती, फिर भी तुम यह कहते है, कि इस खूनी को छोड़ दो, हाँ, इसने जो किया गलत किया, उस वक्त वो गुस्से में था, और गुस्सा इंसा वी याग मुस्से कह लिया, इसे कभी कभी माख मत करते है, वेचा, क्या तो अपने ही लहों से अपने हाथ रंगेगा, तु इसे मार डालेगा, जो तर अपना खून है। अपना खून, मेरे अंदर तो खून ही नही है पिर मैं किसे अपना खून कह सकता हूं मेरे अंदर नफर्स और कुछ से का जहर बरा है, इंतकाम की आख बढ़ गई है माँ भाप भाइ बहन कोई भी नही है, जीसे मैं अपना खून कह सको बेटा, तेरा सब कुछ है, ये कोई गयर नहीं, तेरा चोटा भाई चोटा भाई, इससे बड़ा और कोई जूट नहीं था आपके पास जरूरत के वागत इंसान कुछ भी कह देता है नहीं, बेटा, वो मा, जिसे तु डाइन कहता है, जिसे तु नफरत करता है, तु जिसके टुकड़े-टुकड़े कर देना चाहता है, वो, वो मा मैं हूँ, मैं हूँ हाँ, बेटा, तु मेरी उस मासूब भूल का नतीजा है, जो बिया होने से पहले मुझसे हुई, उन्हीं के साथ मेरा बिया होने वाला था, मगर मेरे बुरी तंदी है, वो बिचारे एक एक्सिजिट में मारे गए इसलिए तुने मुझे कच्रे की पेटी में फेक दिया, नहीं, मैंने नहीं फेका, जो हुआ मुझे पेना पताय किया गया, उसे छूट बोला गया, मुझे बताया गया, कि तु पेरा होते ही मर गए आँ, तुने यकिन कर लिया, तुने सोचा होगा, अच्छा हुआ, बला से जान छुटी, फिर से कुमारी बन कर तुने समाज को धोका दिया, मज़े से शादी की, वाला, घर, शान शौकत, और क्या चाहिए था तुझे, और क्या चाहिए था, मैं निर्दोश हूँ, मुझे तो यह भी नहीं मालू, मेरा भीया कब हुआ, कैसे हुआ, मैं तो आज तक मेरे दिल पर क्या-क्या कुज़ी है, तु नहीं जानता, मैंने किस नरका सामना किया है, तु नहीं जानता इतने बरस नरक भोगते हुए भी तुने कभी सच्चाई जायर नहीं कि, आज कौन सी खास बात हो गई, जो तु सच्चाई का धंडोरा पिटने लगी, हाँ, आज तु का रसमन्त है, किसी तरह तेरे बेटे की जान बाचते हो, तो क्या सोचकर मेरे पास आईदी, कि जब त उसे कहेगी बेटा, मैं तेजी मा हूँ, ये तेरा छोटा भाया, इसके ताद तेरा खून करिष्टा है, मैं तुझे मा के कर ले पर जाओगा, और इसे भाया कहकर इसकी जान बश दूगा, और उसके बाद, तुम दोनों कार में बैठ कर, खुशी-खुशी अपने घर से, वाह, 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 तेरे जैसी मा को कोई भी बेडा सोजनव तक भूल लेग सकता, तुने पहली बार जब मुझे देखा, तो क्या तुझे शक नहीं हुआ मैं तेरा बेटा हूँ, वाह, और उसके बाद, जब मैंने अपनी पूरी कहनी तुझे सुनाई, तो तेरी समझ में तुझे बात आई, कि मैं तेरा बेटा हूँ, और उसके बाद, जब मैं तेरे घर आया था, तुझे पूरा यकीन हो चुका था कि मैं तेरा बेटा हूँ, इस बेटे के लिए तु इतना रोती रही, तड़कती रही, क्या तुने कहा, बेटा, मैं तेरी मा हूँ, क्यो नहीं अबेटा! क्योंकि? क्योंकि यह कहने से तेरा वो पाप जो तुने बयाँ से पहले किया था दुने के सामने आया था तेरा पती तुझे घर से बाहर निकाल देता तेरा पेड़ा तुझे थूपता समाज तुझे ठोकर मार देता यह सारी इज़त और शान और शागत खाक में मिल जाता लेकिन आज बात और है तेरा यह बेड़ा यह बेड़ा जिन समाज और दुनिया तेरा बेड़ा मांती है इसकी जिन्दगी का सवाल है इसलिए आज मजबूरां तुझे सच बोलना पड़ा हाँ? खामोश क्यों है? जोड़े! मैं सच कैसे बता दी थी बेटा वो बाप बेटा तुझे पकड़कर फॉरां सरकार के हवाले कर देते तु क्या सोचता है? मेरे सच कहने से वो तुझे छोड़ देंगे तु जानती है वो मुझे नहीं छोड़े में तु चाहती है मैं इसे छोड़ दो कैसी माँ है तु कैसी मंता है तेरी वो इनसौफा थेरा अगर हम दोनों देरे पीटे है तुने हम दोनों को जनन दिया है तो फिर हम दोनों के लिए अलग-अलग इनसाफ क्यों माना कि तुझे डर था कि वो मुझे पकड़ लेंगे मगर तो कम से कम मुझे तो बता सकती थी लेकिन तेरा दिल नहीं माना तेरी जूटी इजट ने तुझे इजादत नहीं दी कि एक डाकू और खुनी को तो अपना बेटा करे लेकिन तुने कभी सोचा यह खुनी और डाकू बना कैसे है इसका जिम्हा दाकू ने तुझ जैसी माँ है तपोजा मेरी आपके सामे से चली जाओ भी जो बोल मुझे से हुए उसके लिए तुम मुझे कुछ भी कह सकते हो तुम इसे जो सजा दोगे वो मैं सहलूगा पिठे एक दया करो मुझे पर मेरी एक बात का विश्वास करो अगर मैं तुम्हे अपने माथे का कलंग समझती और मेरे मन में तुम्हारे लिए मा की ममता ना होती तो मैं उसी से में तुम्हे खतम कर देती जब मुझे पता चला मैं मा बनने वाली हूँ उनके मरने के बात भी मैंने तुम्हे पेट में रखा तुम्हे जनम दिया कि इसके लिए कि मुझे तुमसे नफरत है मेरी नसीब ने मुझे नफरत साथ नहीं दिया मगर यह मत कहो कि मुझे में मा का दिल नहीं है मुझे मा का प्यार नहीं है बिटि अगर तुम्हें मेरी इस बात पर विश्वास है और तुम मुझे माफ कर सकते हो तो एक बार मुझे मा के किर को और मुझे कुछ नहीं चाहिए पिठा तुम मुझे माने ही कोगे मा तुम मुझे मा कहा आज तक जिस किसी ने मेरे सामने हाथ पहलाया है वो खाली हाथ नहीं गया तुम मुझे से पांच पांडवों की जीवन का दान मांगने आई हो ठीक है यदि रन में युदिस्ठर, भीम, नकूल और सदेव मेरे सामने आये तो मैं उन्हें जिन्दा छोड़ दूगा परंतु अर्जुन अर्जुन? अर्जुन को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ मैंने सब के सामने सौगन खाई है या करन जीएगा या अर्जुन हम दोनों में से कोई भी मरे पांच पांडवों फिर भी रहेंगे ये मैं तुम्हे वज़न देता हूँ हर युग में करन की भलिती गई है तू अगर कुंतीरी बन जाए तो भी मैं करन नहीं बनूगा जा सुन। तू मेरे आगे बहुत रोही है बहुत गडगड़ाई है इसलिए मैं तुझे वचन देता हूँ कि मैं तेरा बेटा लोटा दोंगा बेटा? हाँ, मगर अभी नहीं इसके मुरने के बाद हम दोनों एक ही मा के बेटे हैं तेरा और मेरा खून एक है लेकिन आज ये खून मुझे बाना पड़ेगा भाईया वो गई और तू आ गई मैं तुमसे ये बिंती करने नहीं आए कि तुम इसे जान से मत मारू मैं तुमसे ये कहने भी नहीं आए कि तुम अपना बदला मत लो मैं सिर्फ ये पूछने आई हो कि तुम अपनी मा से इतनी नफरत क्यों करते हो क्योंकि उसने मुझे गंदगी का कीड़ा समझ कर कच्रे में फेक दिया था मगर उसने ऐसा क्यों किया अपने बाप को छुपाने के लिए वो बाप पुन्यमी में बदल सकता था अगर उसका ब्या हो जाता हाँ मगर उससे पहले वो मर गया और आज अगर ये मर गया तो मेरी हालत भी वही होगी तुम्हारे सामने एक और मा खड़ी होगी तुम्हारे तरह एक और ज्वाला पैदा होगा आशू हाँ मैं इसके बच्चे की मा मनने वाली हो आशू जिस कच्रपेटी ने तुम्हे मासूम जोती से ज्वाला बना दिया तुम्हारे अंदर नफृत की हाग भर दी तुम्हे इंसान से हैवान बना दिया क्या तुम चाहते हो हैसी एक और कच्रपेटी इस दुनिया में आए तुम्हारी तरह एक और जोरा पैदा हो इस बात का फैसला में तुमको छोड़ती हूँ अब जाओ, तु इससे मार सकते हो अब जाओ, तुमको छोड़ती हूँ यह ले, यह रहा तेरा बेटा मैंने तुझे वचन दिया था तेरे पेटे की लाश तेरे हवाले करूगा मगर मैं इसे जिन्ता लोटा रहा हूँ समाल इसे सुना नहीं तुने तेरा बेटा तुझे लोटा रहा हूँ तेरे बेटे की जान बख्ष थी मैंने इतना बिलख रही थी अपने बेटे के लिए जब आए मा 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 मैंने सेंकडो जाने ली और आज आज मैंने तेरी जान भी ले ली मुझे माफ कर दे मा मुझे माफ कर दे दुनिया में किसी मा का मुझे जैसा बेटा ना हो ना ही किसी बेटे की तुज जैसी मा हो अ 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 हुआ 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 झाल झाल